अतिथी के रूप में पधारे सभी महानुभावों को सभी अजमान परिवारों को पूरी आयुजन समिती को और आप सभी बंधूओं को बेहनों को मेरे और मेरी व्यास्पीट के सादर प्रणाम और अब आईए गंगा मया की पावन गोद में बैटकर भगवान की इस रस्भरी मंगलमई कथा का गायन करें शवन करें और जो यात्रा के रूप में कथा चल रही है उसने कल जहां विराम लिया था उसके आगे की यात्रा का दर्शिन करें कल भगवान शिरी हन्वान जी के पास आई थी रीश मूग परवत नियर आया सुग्रीव ने हन्वान जी को भेजा जाईए वेश बदल कर जाईए और पता लगाईए हैं कौन क्योंकि मेरे मन में इनको देखकर बहुत मैल आ रहा है बाली ने भेजा हो तो संकेत कर देना मैं तुरंत यहां से भग जाऊँ भागाऊं तुरत तज़ऊं यह शैवा कल मैंने निवेदन किया था कि सुग्रिव में बहुत सारे दुर्गुण है विलासी है, आलसी है, भोगी है, भगोडा है, कायर है, बहुत सारे लोभी भी है लेकिन एक अच्छी बात है इसकी मित्रता हनुमान जी जैसे संत से है और हमारे लिए आश्रासन है दुर्गुण यह स्वाभावे के बाई समाज में आये हैं तो कुछ उनकुछ चीज़ें आएंगी ही फिर हम कलिकाल में निवास कर रहे हैं कोई सत्युक्य प्राणी नहीं है कुछ संसकार जनम से ही आते हैं जो आगे चलके मौका पाकर बढ़ जाते हैं हम न चाहते हुए भी बहुत सी बाते आजाती है करे तो करे क्या तो गुष्वामी जी कहते हैं इस सब होने के बाद भी अगर हमारी किसी संत से मित्रता बनी हुए ये संबन्द है तो वही संत एक दिन दुरगुण होने के बाद भी भगवान से मिलन करा देगा और सारे दुरगुणों को दूर करा देगा यही हनुमान जी न किया राम दर्शन के एक मेव अगर कोई साधन है तो शिरी हनुमान जी जिनको भी भगवान मिले है हनुमान जी की करपासे बानरों को भी मिले हनुमान जी की करपासे सुग्रीव को मिले हनुमान जी की करपासे विवीशन जी को मिले हनुवान जी की करपास जानकी जी को भी मिले तो हनुवान जी की करपास मूर्चित लक्षमण जी को भी मिले तो हनुवान जी की करपास चोगधे वर्ष से विरह में तडप रहे श्रीभरत जी को भी मिले तो हनुवान जी की करपास और हमको और आपको भी मिलेंगे तो हनुमान जी की कृपा से ही मिलेंगे दूसरा और कोई साथ है चुकि राम दुआरे तुम रखवारे भगवान के भवन के मेन चौकीदार श्री हनुमान जी चौकीदार से परचे अच्छा है तो आप जाएंगे गेट खोल देगा प्रवेश करा देगा अगर परचे नहीं है तो बाहर बिठा देगा बोले सर अभी जरा बैठी बैठी इंतिजार करें हनुमान जी ने सुग्रीव की मित्रता करा दी भगवान ने बाली का वद्ध किया है तारा को कुछ ग्यानोग देश दिया और अब भगवान ने सुग्रीव से कहा कि सुग्रीव वर्षा काल है चार मास में प्रवर्षन परवत पर टिकूंगा तुम जाके राज्य का संचालन करना लेकिन मेरे काम को मत भूल जाना अंगद सहित करेव पुर राज्यू अंगद के साथ राज्य का संचालन करना और संतत हरदय धरेव मम काज्यू शरीर से राज्य पालन करना और हरदय से मेरी याद रखना मेरे काम को सुमिरन करना लेकिन मनुष्य का सुभाव भोगी तो है ही और भोगी को तो कंचन और कामिनी दो मिल जाएं बढ़िया राज मिल गया और पत्नी मिल गई बस दूब गया और मनुष्य सबसे पहले भगवान को भूलता है चार पैसे जेव में खनके नहीं और भगवान को भूला नहीं फिर कलव हैं फिर बाकी बहुत सारी चीजे हैं उसके तो कोई सीमा है नहीं चार मास जब पूर्ण हो गए एक दिन भगवान दिन चिपे के बाद कुटिया के बाहर गुफा के बाहर खड़ी थे आकाश बिलकुर निर्मल भगवान का देखो लखन यह सुग्रीव कैसा धीट निकला है वर्शागत निर्मल रितु आई वर्शागत निर्मल रितु आई सुधिन तात सीता के बाहरी सुक्री बहु सुधि मोरी विसारी सुक्री बहु सुधि मोरी विसारी आवा राजे ओसे पुरे लारी आवा राजे ओसे पुरे लारी सुक्री बहु सुधि मोरी विसारी आप भगवान की भाषा देखे प्रभु कितने अंतर हदय से दुखी जैसे लग रहा है सुक्री बहु मुझे विसार दिया मैंने उसके साथ इतना भी किया लेकिन उसने बिलकुल विसार दिया पावा राज कोष और नारी चारों छीज़े मिल गया राज मिल गया बाद कतम हो गए भगवान को भूल गया और भगवान रोते रोते आंसूं को author पहुँशते आवेश में आ गए एक बार कैसे उस सुध्यान बेसारी जी कि एक बार कहीं से जानकारी मिल जा काल को भी जीत कर में ले आँगा और इस मोड को तो जिस माड से मैंने बाली को मारा था तेईसर हताओ मोड कहें काली जैसायक मारा मैं बाली जिस माड से मैंने बाली को मारा था उसी मार से कल इस दुष्ट को भी मारो भगवान ने जब आविश में कहा तो लक्षवरजी हस पड़े भगवान ने का हम गुसा कर रहे हैं और तुम हस रहे हो हस क्यों रहे हो बोले आगकी बातों पर हसी आ रही है बोले कारण अरे बोले मारना है तो सुसरे को मारो कल का क्या भरोसा मालो भागया तो भगोडा तो है मारना है तो अब मारो भगवान ने का नहीं लखल किसी को मारना हो तो कल पर छोड़ो और किसी को बचाना हो तो तुरंट हस्पिटल ले जाए इसी को मार ना हो तो कल पर टाले शुब को तुरंत करिए अशुब को कल पर टालते हैं हमारे जीवन में इसका उलट है हम शुब को कल पर टालते हैं अशुब को ततकाल पूरा करते हैं इसे हमारे जीवन में हमेशा अशुब रहता है शुब कभी फलित होता ही रिशुबत ले नहीं होगी फट से नोट पकड़ लेंगे दान करने की बात आएगी अगले महीने देखा जाएगा किसी को क्षमा करने की बात होगी तो सोचेंगे जरा नाक रगडने दो गाली गलौच करने की बात आएगी तो फट से पूरा बंपोड देंगे उन्नी करना हो तो विचार करते रहेंगे पाप करना हो तो अंधेरे में फट से कर डालेंगे कथा में जाना हो तो सोच लेंगे अभी तो आठ दिन पड़े हुए हैं अभी क्या चल दिये सुनी आएगे एक दिन जाना तो है कल चले जाएगे और फिल्म में जाना हो तो तुरंद ब्लैक की टिकिट मगा लें हम अशुब को तुरंद पकड़ते हैं शुब को कल पर टालें भगवान कहते हैं कि अशुब को तुरंद पूरा करिए शुब को तुरंद पूरा करिए चुक शुब बहुत कठनाई से आता अशुब को कल पर आज नहीं रिश्वत कल ले लेंगे ये पाप आज नहीं करें के कल देखी जाएगे आज हम नहीं गाली के लौच करते कल देखेंगे तुम देना है तो दे जाओ गाली हम तो कल देंगे तुम और कल तो कभी आएगा ले कल तो बहुत सी चीज़े बदल देता है माताओं को एक बड़ी समस्या रहती है मैंने अपनी केवल एक ही समस्या लेकर आती है महत्माओं के पास महाराज जी क्रोध भूत आता है गुस्सा भूत आती है ये समस्या उनकी शाश्वत है और हर महत्माओं के पास वो इस बात की बोलती है क्रोध बहुत आता है गुस्सा बहुत आता है एक बार हमने एक बहुत से पूछा गुस्सा बहुत आता है हमने कि किस पर आता है सरस्ष्टी में एक एक कमजोर प्राणी बनाया है भगवार ने और किस पर आएगा वह एक ही कमजोर है चाहे जब उसके कान मरोड़ो तो हमने क्या आप ओश्यदी लेना चाहती है बोले हाँ जरूर हमने क्या ओश्यदी खानी पड़ेगी हाला कि मुभध की दवाई कोई खाता नहीं है जितनी महंगी दवाई होती है वो ज़्यादा फायदा करती है सस्ती और मुभध की दवाई फायदा नहीं करती है बोले ओश्यदी दीजी हमने की पालंग करेंगे बोले ठीक ही एक यह ओश्यदी है जिनको क्रोध आता है अच्छा यहां क्रोध तो नहीं आता किसी को सम्मुस्कराते दिखाई दे रहे हैं लेकिन जिनको क्रोध की दवाई ले दी है वो ज़र हाथ उठाओ क्रोध की दवाई जिनको आता तो नहीं है आपको लेकिन दवाई घर में रखने से कोई बुराई नहीं है किसी और को आएगा तो आप खिला सकती है हाथ उठाओ जिनको दवाई अपने लिए नहीं किसी और के लिए मालोग गुसेल बहु आगई तो क्या करो गए तो चाय में मिला के दे देना अच्छा अब हाथ दिखाओ कौन कौन को दवाई चाहिए और ये बाबरे एक ही टेवलेट है जब गुसा आए और मैं बता रहूँ एक ही पर गुसा आती है और दाती किट किट आये क्या कर डालो तो तुरंट बोली एक गुसा तो बहुत आ रही है मन करता है अभी दिबांग ठिकाने लगा दू और क्या करूँ कोशल जी महराज बना करें कल बताओं भी तो बस इतना कहे दो कल बताओंग दूनों मुस्करा जाएंगे दूनों को हस्या जाएगी बात खत्म हो जाएगी क्रोध को कल पर टाली अशुब को कल पर टाली इधर हरुमान जी ने सुन लिया दूनों भायों की बाते हरुमान जी पीछे से कुटिया से भागे इहां पवर्न सूतर लिदय विजारा इहां पवर्न सूतर लिदय विजारा खाराम का जेसू भीवर मिसारा हां राम का जिसु ग्रीव विसारा निकट जाई चरनान सिरु नावा जिकट जाई चरनान सिरु नावा चारी उभी थी तेही कही समझावा कही समझावा जाकर सुग्रीव को भठकारा तेरी बुद्धी बिगड़ी है तुझे मालुम है भगवान ने जिस बान से बाली को मारा था थोड़ी चीख चला चला तो बान बाली को मारकर कहां चला गया था तो सुग्रीव ने कहा कि वो तो भगवान के तरकस में लोट गया था तो हनुमाजी ने पूछा क्यों लोट गया था मालम है मोई तो मालम ना है हनुमाजी ने कहा तेरे लिए लोट गया था चल आकर सुग्रीव ने क्षमा मागी है यहां से फिर सेना की चार टुकडियां की गए चारों दिशाओं में दक्षन दिशाओं में प्रमुक बानर अंगजी के नेतरत में यहां से सिता जी की खोज के लिए भेजे गए भगवान ने हनुमान जी को अपनी मुद्र का दे कर कहा का हनुमान जानकी जी को ये चिन्ह देना और जानकी जी का कोई चिन्ह लाकर मुझे देना यहां से हनुमान जी चले हैं सुन्दर कांड में प्रवेश करते हैं मानस का सबसे मारमिक पावन और सबकी मनोकामना पूरल करने वाला सिद्ध कांड सुन्दर कांड का शुभारम गो स्वामीजी ने मानस के कलप रवक्ष का पुष्प बताया ए सुंदरकाण, फूल जैसा हसता हुआ, खिल खिलाता हुआ, सुगंद से भरा हुआ, आकरशक, निश्कलंग, ऐसा सुंदर भक्ती की सुगंद से भरा हुआ, खिला हुआ जीवन, विकारों का जीवन बुझा हुआ रहता है, विकार रहित जीवन खिला हुआ रहता है, जो दोशों में डूबा रहता है, वो भैभीत रहता है, बुझा बुझा रहता है, चुपा चुपा रहता है, बचा बचा रहता है, और जो निर्दोश है, वो सीना तान कर खिल खिलाता रहता है, चुआ उसको कोई भै नहीं होता है तो ये सुन्दर कांड पुष्प जैसा खिला हुआ जीवन इस सप्रकार की लौकिक और अलौकिक इस सबकी मनों कामनाएं पूर्ण करने वाला सिद्ध कांड है क्योंकि इसके संदक्षक शिरी हनुमान जी हैं और इसकी अधिश्ठात्री देवी जानकी जी हैं जिनोंने हनुमान जी को आशिरवाद दिया है अस्ट सिद्धि नवनिद की दाता आपकी जो कोई भी कामनाएं हों सुन्दर कांड का पाठ करिए वैसे तो रोज करना चाहिए लेकिन अगर मानों रोज नहीं कर सकते तो मंगलवार शनवार को करें और कभी भी करें सुभे क कर लें, दुपहर को कर लें, दुपहर के बाद कर लें, शाम को कर लें, रात को कर लें, पूजा घर में बैट कर कर लें, घर के बरांडे में बैट कर कर लें, ड्रोइंग रूम में बैट कर कर लें, सोफे पर बैट कर कर लें, सोने वाले कमरे में, पलंग पर बैट कर कर ले कोई किसी प्रकार की भज़न की शर्ते नहीं हुआ करती है मंदर में तो इसलिए बैठते चुक देवी देवताओं के चित्र सामने रहते तो उनके कारण मन में पवित्रता रहती है लेकिन हिद्दुओं के हर घर में हर कमरे में ड्रॉइंग गुरू में सब जगे किसी देवत के चित्र रहते उनकी और देखते जाओ और कभी कभी देखा और पाठ करना शुरू कर दिया माताओं को थोड़ी कटना ही हो सकती है उनको एक मुस्त पाठ करने में थोड़ी मुश्किल है पाठ शुरू किया पती ने जोर से बोला रहे जारा चाई भेजो आग लेगे चाहिए यह पाठ भी नहीं कर दें करोद मत करिये हाथ जोड़ दीजिए जल छिड़किए चाय बनाएए चाय पिला कर आएए फिर जहां से पाठ शुरू किया था फिर वहां से शुरू कर दो फिर आपने पाठ शुरू किया मम्मी मम्मी मेरा यह बस्ता नहीं मिल रहा है मर फिर उसको तैयार करो फिर पाठ छोड़ दो फिर मौका में ले तब करो दिन में शुरू कर दो हो सकता उसी समय कोई पड़ोसिन आ जाए गपे मारने के लिए वो अपना तो सत्यानास करी रही है तुम्हार और आ जाएगी करने को वो खुद तो पाठ वाठ वाली नहीं है वो आ गई अब उससे भी निभाना है पड़ोसिन से कोई बात नहीं मूड माद बिगाड़िये उससे भी अच्छे ची बाते करो चुको वो अपने बहु की बुराई करने आई है तुम भी दो चार कर दो तो उससे थोड़ा सा रस आ जाएगा कि हाँ आई थे तो उसका लाव हो तू पाठ नहीं हुआ जब वो चले जाए फिर चुरू करो अब साइंकाल हो गई बच्चे भी आ गई पत्देव भी आ गई रात को कर लो रात मैं भी अवसर नहीं मिला तो जहां से छूटा था अगले दिन वहीं से करिये पाठ कभी खंडित नहीं हुआ करता है बिल्कुल डरने के आवश्यक्ता नहीं नहीं आप एक मुस्त कभी नहीं कर पाएंगे थोड़ा थोड़ा करिये पांच दो है आज पांच कल पांच पर सव पांच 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 अन्यता तो 62 हैं पंदरे पंदरे करिये जैसे सुविधा होती इसको प्रतिदिन करो प्रतिदिन कल एक बहन ने पूछा था कि मासिक धर्म जब रहता है तो क्या सुंदर कांड का पाठ कर सकते हैं कर सकते है इससे भजन नहीं कई अशुद होता है मासिक धर्म के समय केवल ठाकुर जी की मूर्ती की सेवा नहीं की जाती बस जो ठाकुर जी की गोपाल जी या जो भी हमारे घर में प्रतिवाएं हैं उनकी सेवा पूजा वो नहीं की जाती मासिक धर्म के समय शेस, माला जपना, मंत्र जपना, पाठ करना, रामाईड पढ़ना जो इसके विरुद कहता है वो उसको बालूम ही नहीं है भगवान के बारे में कि भगवान इन चीजों में उलस्ते ही नहीं है भजन में शरीर नहीं जाता, भजन में मन जाया करता है और पाठ मन से किया जा रहा है सेवा पूजा चुक तन से की जा रहा है और तन हमारा अशुद्ध है इसलिए उसमें मूर्ती सपर्श हम लोग नहीं करते तीन दिन के लिए बागी किसी की मत सुनिये और जो देवता गड़वड करेगा मुझे बता दो मैं उसे डांटूंगा जाओ जिंदा करने के आवश्यक्ता रहे मैं बोलोंगा उसे पाठ शुरू करेगा भजन कभी अशुद्ध नहीं हो यह तो पतित पावन है जास पतित पावन बड़बाना पाइन के ही गति पतित पावन राम भज सुन सथ मना भाइन के ही गति पतित पावन राम भज सुन सथ मना गनिका अजामिल ब्याद गीर गजा निखन तारे घना वनिका अजामिल ब्याद गीर गजा निखन तारे घना आभीन जमन बीरात खस सप चात पाथि आघरू पाथि आपीर जमन की रात खस सप चात पाथि आघरूप ते कही नाम भारत ते पाथि भगवान का नाम तो पतित पावन है वो अपवित्र नहीं होता वो अपवित्र को अपवित्र करता है अच्छा और देखे आप हर द्वार में निवास करते हैं हर द्वार में एक साध्धुया हैं जो शिरिमत भागवत कथा के ती हैं राम कताएं केती हैं सत्संग में वेदान तादी पर प्रवचन करती हैं बहुत अज कल देश में हमारे वरणदावन में भी हर द्वार में बहुत हैं तो एक आयू तक ये इस्तिरी के शरीर का एक स्वाभाविक धर्म है तो कथा के समय भी मासिक धर्म हो सकता है उनको तो क्या वो कथा रोकती है कभी उस इस्तिती में भी भागवत की कथा गाती है कि नहीं गाती है वो कथाई करती है कि नहीं करती है तो इसमें सेवा पूजा नहीं हो रही होट से बोलने में भगवत चर्चा करने में भगवत सुमिरण करने में भगवत नाम लेने में पाठ करने में किसी प्रकार की कोई अपवित्रता नहीं होती भगवान का नाम तो पतित पावन है वो तो पतित को पावन करता है इसलिए ज भजन कर सकते हैं केवल मूर्ती की सेवा निशेद बताई है अब कभी और आगे समय मिलेगा तो मैं उसके नहीं भी बोलूंगा लेकिन आज चुब मुझे समय नहीं है केवल इतने पर ही रुख जाएए मूर्ती सेवा घर में कोई और कर दे अगली वार इससे भी आपको पृत भक्ती देवी का अशिरवा दिलाने वाला ऐसा सुंदरकांड इसका पाठ करना चाहिए गाकर पाठ करना चाहिए ये भक्ती की आत्रा है हमको जीवन में भक्ती चाहिए कैसे मिलेगी तो हनुमान जी ने करके दिखाया है कौन कौन सी बाधाएं भक्ती के मार्ग में आती है उन बाधाओं से कैसे पार निकल कर और भक्ती देवी की चरणों तक पहुचा जा सकता है बड़ा मारमिक परसंगाज बहुत धहर से सुनने का है थोड़ी देर तक भी चल सकता है 10-20 मिनट तो आज पूरा बहुत आनंद से इसको सुनिए पहले गाते हैं यह गायन का कांड है तो पूरा तो नहीं गापाएंगे व्याक्षा करनी है तो प्रतीक के रूप में एक चरण इसका हम लोग गाते है जिनको याद है वो हमारे साथ गाईए जिनको याद नहीं है संगीत की धुन पर ताली बजाईए उनको भी वही पुन्य मिलेगा जो गायन का मिलता है सब गायन और बजाईए तब लगी मुही परिके उगों आईए सही दोख तंद मूल भलगाई जब लगी आवां सीत ही देती पुड़ा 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 आज मुही खरश की शेरी यह कही नाई सबने का माथा चड़े उखर शेरी अधरी रहुनाथा सिंदु की रखने का मुहर सुन्दर पुड़ा पुड़ी चड़े हुता उबर बार बार दो भील संभाई दर के उपवन तर भयकाई जेरी की चरण देरी हनुमंता चरे उसुदा आता रे गुलंता जिया मोगर रहुपति करवाना देरी माँ की चरे उभनुमाना जलवी रहुपति तूपति चारी पैरे नाकर हो इश्वकारी घनुमान तेरी पर साथ कर्वुने की नकरां सिया राम राम का जुखी हे बिलुम दोरे का आवेशा सियावर राम चंत्र जी कीजे पवन सुत हरुमान जी कीजे सुन्दर कांड का शुभारव जावन जी ने कहा कि हनुमान जी महराज आपका तो जन्म प्रभु के कारी के लिए हुआ है तो हनुमान जी गदगद हो गए राम काज लगे तव अवतारा इतने प्रसन हुए जावन मंत के बच्चन सुहे और अब हनुमान जी ने कहा देखो भईया जिस कारी से मैं जा रहा हूँ वो कारी तो निश्यद पूर्ण होगा हो यही कारी कारन बोले मुझे बहुत प्रसनता हो रही है हो यही कारी किसी भी कारी को प्रारम करते समय मन में प्रसनता है उमंग है तो कारी पूर्ण जरूर होगा और धकर धकर है तो कारी कितना भी सरल हो नहीं होगा तो हनुमान जी ने कहा इसलिए भईया मेरी एक आप सबसे बिनती है कहिए क्या गया है बोले जब लगे आवहों सीता ही देखी जब तक मैं सीता जी का दर्शन करके न लोटाओं तब तक तुम यहां से जाना मत परिख्यो मोई भाई मेरी प्रतीक्षा करना और मुझे मालूम है कि आँ खारा खारा सागर का जल है न पी सकते हो न नहा सकते हो कच्चे कडवे कडवे कंद फल है न खा सकते हो दुख तो होगा लेकिन सही दुख कंद मूल फल खाई थोड़ा बहुत दुख सहन करना पड़े तो सहते रहना लेकिन यहां से जाना मत मेरी प्रतीक्षा कर हनुमान जी चाहते तो यहां क्या करोगे पड़े पड़े ना खाने की सुविधा ना पीने की सुविधा ना रहने की सुविधा अब तुम सीधे किश्किंदा लोट जाओ और मैं लंका से आओंगा सीधा भगवान के पास आजाओंगा यहां क्या करोगे भूगे प्यासे पड़े पड़े हनुमां जी यह भी कह सकते थे लेकिन हनुमां जी साधू संत के रक्षक है साधू संत के तुम रखवा हनुमां जी जानते हैं कि आज अगर ये बानर निराश हतास खाली हात लोट कर वापस जाएंगे तो भविश्य में कोई भी साधना कि मार्ग पर चलने का साहस नहीं करेगा लोग सोचें कि क्या फाइदा भुखो मरने से, क्या फाइदा बृत करने से क्या फाइदा ठंड में नहाने से क्या फाइदा ये पाठ करने से क्या फाइदा ये करने से भक्ती तो मिलती नहीं है चार सो को उसकी बाद हा जाती है बेकार समय बरवाद करने का लाब क्या है लोग भजन का मार्ग छोड़ सकते हैं इस भाई के कारण तुमको भगवान से भी मिलवा दूँगा और भगती का भी दर्शन करवा दूँगा दौनों से मिलवा दूँगा मेरी बाद पर भरुसा कर और संत की वाणी पर भात पर भरुसा रखे मैं भी आपसे निवेदन करन हो सकता है कि कई लोग ऐसे होंगे हमारे पड़ोस में परिवार में या हमारी कॉलोनी में जो सवेरे चार बजे उठके नाके भजन कर लेते होंगे हमारी नीद साथ बजे खुलती है हो सकता है कि वो कई घंटे भजन करने के बाद चाई पीते हों हमको बैटी बिना पीए शोच नहीं आती है पेट साफ नहीं होता है हम डायवटिक मरीज हैं चक्कर आने लगता है बिना खाई हम रह नहीं सकते भजन में इस प्रकार के कोई प्रतिबंद नहीं है अगर चाई पीने की इक्षा है तो पहले चाई पीओ बाद में माला जपो और अगर किसी की सुनकर जपोगे तो माला के राम राम द भूल जागे चाई चाई कर मिलेगी यही होगा इसलिए पहले चाई पी लीजीए फिर माला जपिए चीटी काट रही है मक्की काट रही है और ध्यान में बैटे हैं तो पहले मक्की उढ़ाओ चीटी को हटाओ खुजालो फिर ध्यान में लगजाओ उससे कोई भी नई तो आपको मन लगेगा ही नई अगर आप डाइपिटिक हैं तो कुछन को दो चार बिस्कुट खाईए मैं तो कहता हम बढ़िया आलू का परांठा खाके बैटो निश्चिंद भजन करोगी कोई जंजटी नहीं रहेगा आपको एकदम बढ़िया चाय परांठा खाईए फिर भजन बैटिए और इसलिए हमारे महात्माओं के अनुभव हैं जिन्होंने भजन किया होगा उनके अनुभव हैं उन्होंने कह दिया कि भूके भजन नहों कुपाला जेलों अपनी कंधी माला जेलों अपनी कंधी माला अच्छा मेरी बात से कौन-कौन सहमत है भईया अरे नमस्कार बड़े कृपा की मैं तो खुदी सोज़ रहा था कहीं मैं पापी तो नहीं तो जैसे कुल मिलाकर भजन होना चाहिए जैसे हमारी कथाओं में एक जगड़ा होता है समिती का और हमारा जगड़ा के समिती जूते नहीं आने देती अंदर बाहर उतारो अब हम लोग जब पढ़ते थे तो जूता चपल आती थी बारे आने की एक रुपए की एक बार दो पटी की चपल एक रुपए की हमने खरीदी करते हैं न कि आरती कर रहा था और तीन हजार रुपए के जूते उसने बाहर मंदर के बाहर उतार दिये मात पिता तुम मेरे शरण गहूं भगवान सामने ओ जूता को मात पिता तुम मेरे कह रहा है तो हमारा जगड़ा इस पर होता है जूते रखने दो पहन के बैटो मूल में कथा सुनना है मूल में कथा सुनना है जूता अगर बादख है तो उसको पास रखिए कोई दिक्कत नहीं उससे कोई कथा में बिगना नहीं होता है अब तो पॉलितिन मिल जाती है इसलिए यहां बड़ी करपा कर दे कुर्सी पर आराम से बैठो जूते पैंकर बड़ी हाँ निकालो जो मैसे रगड़ो मारो फंगी कुर्सी के नीचे फैंक दो यहां तो बड़ी सुविधा कर दिया कोई दिक्कत ही नहीं कुल मिलाकर भजन होना चाहिए जैसे भी हो हनुमान जी ने कहा कि प्रतिक्षा करना कोई हो सकता है कठोर भजन कर सकते होगे हमारे बस की बात नहीं है सुविधा से करिए जैसे शरीर को अनकूल लगता है वैसे शरीर माध्यम खलुधर्म साधनम शरीर को तोड़ कर भजन मत करिए शरीर को परेशानी नहो ऐसा भजन करिए और कई बार कई माताएं कई बंधू एक बात से चिंतित रहते हैं कि हम इतने दिनों से भजन पाठ कर रहे तीस-तीस साल हो गए हमको कितनी बार मानस पढ़ ली कितनी बार गीता पाराण कर लिया तीस वर्ष कोई चालिस वर्ष हो गया कोई पचास वर्षे कर रहा है उनको शंका होती है कि जो हम भजन कर रहे हैं इसे कोई सुनता है के नहीं इसको भगवान सुनता है के नहीं कई बार ऐसी शंका हो जाती है और आज हमारे देश में ऐसे धर्म के नाम पर कुछ पाखंडी धर्माचार तो मैं उनको क्या कहूं कुछ ऐसे लोग खड़े हो गए हैं जिनोंने बड़ी भीड आकरशित कर ली हैं और जो केवल सनातन धर्म की जड़े उखाडने का ही काम कर रहे हैं धर्म के नाम पर उनके जो अनुयाई हैं आपको भी जरूर मिले होंगे और वो एक दो तरक ऐसा देते हैं कि आपकी सरदा हिल जाएगी बोले इतने दिनों से आप भजन कर रहे हो कभी दर्शन हुआ कभी ब यह पत्थर की मूर्ति यह पीतल के गोपाल जी अपनी तो मक्य उड़ा नहीं पा रहे हैं तुमारा क्या करेंगे दस्यों प्रकार की ऐसी बातें बोलते हैं और सनातन धर्म के प्रति अशद्धा पैदा करते हैं वह कहते हैं जब सुनता ही नहीं जब कोई भगवान है ही न नहीं कभी तो बात तुम से हुई नहीं अपनी भी शद्धा कई बार हिल जाती है और कई माताएं बंधु पूछते भी हैं कि हम जो भजन कर रहे हैं उसको भगवान सुनता भी है कि नहीं इसका उत्तर मैं व्यास पीट से दे रहा हूं किसी की बातें सुनकर जो कर रहे हो उसको छोड़ना मत और जैसे सूरज पूरम में निकलता है जैसे वो सकते हैं ऐसे मैं व्यास पीट से बोल रहा हूं वो उतना ही सकते हैं हम जो भजन कर रहे हैं उसके प्रती कोई शंका नहीं चाहिए अगर भगवान हमारा भजन नहीं सुन रहे होते फिर बोल रहा हूं अगर भगवान हमारे भजन को नहीं सुन रहे होते तो हम उसका भजन कर ही नहीं सकते थे प्रश्शन पैदा नहीं होता है वो सुन रहा इसले कर रहे हैं वो सुन और वो हमारे पास बैटाने करी नहीं सकते वो सुन रहा जिस घर में कोई नहीं होता उसकी कुंडी नहीं खट-कटाई जाती उसकी घंटी नहीं बजाई जाती जो बंद मकान पड़े रहते हैं उनके दर्वाजे पर कोई अवाज नहीं लगाता है कोई कुंडी नहीं खट-कटाता है ये हो सकता है कि व्यक्ति गहन दीद में सो रहा हो बातरूम में चला गया हो और आपने घंटी बजाई और उसने उत्तर न दिया हो तो हो सकता है वो बातरूम में हो लेकिन वो है और आपको मालूम है इसमें है तभी तो आप घंटी बजा रहे हैं इसलिए इस शंका से आज मुक्त हो जाईए वो सुन रहा है अगर हमारी जीव भगवान का नाम ले रही है इसका अर्थ है भगवान हमारी जीव पर आकर बैठ गया है उसने अपना नाम लेने के लिए हमारी जीव का चैन कर लिया नहीं तो हमारी जीव हिलती ही नहीं बोलती ही नहीं प्रशनी पैदाने इसलिए हनवान जी कह रहा है बिल्कुल परिक्यों मोई भाई मेरी प्रतिक्षा करना और इतना कहकर हनुमान जी सब को प्रणाम कर सिंद तीर एक भूदर सुन्दर कौत कुपूद चड़े उपर एक पहाड के शिकर पर चड़ गए और वहाँ जाकर बार बार रगवीर समहरी कई बार विक्ति छोटा रहता है तो भगवान को याद कर लेता है कई बार पद के पैसे के शिकर पर चड़ जाता है तो भगवान को भूल जाता है हनुमान जी केते प्रभू आपने ही समहल की है आप ही मुझे समहल कर रखना एहंकार का शिकर मैं कभी भी ओंधे मूँ गिर सकता हूँ और जब आदमी थोड़ा बड़ा हो जाए तो जरूर भगवान का सुमिरण करता रहे प्रभू बचा के रखना मैंने तो सोचा भी नहीं था कितनी उचाईयां कभी आएंगी और यहां से बोल ये राजा राम चंद्र भगवान की जिमी अमोग रभुपति कर्वाना रेही बात चले हूँ हनुमाना जैसे भगवान के सारंग से अमोग बाण चुटता है रहे चलां कर पहली बाधा आ गई सज धजके आवे आकर्शन सौने का पहाड़ा आ गया निकलकर हनुमान जी आप नहीं मुझे जानते मैं आपको पहचानता हूँ वाहां मेरे भथीजे लगते हैं आपके पिताजी से मेरी बड़ी बितरता थी आप ठक गए होंगे थोड़ा विश्याम करिए भक्ती के मार्क पर चलोगे थोड़े पील लग लग लगाओगे तुरंत आकरशना जाओगे वहां कहां जाओगे महराज बहुत अच्छी बगीची है बहुत अच्छी कुटिया है बड़ा चास्रम है गाय की और हम सेवा करेंगे ने यहीं रहो और फिर आये थे हर भजन को लग गए हनुमान जी बड़े विवेकी है हनुमान जी की आँखों में लक्ष है कि मुझे भगवत कारी पूरण करना है और मनुष्य की आँखों में जब भगवत दर्शन का लक्ष नहीं होता और कई बार भजन के मार्ग पर सादू बेश लेकर चल देता है तो फिर मार्ग भटक जाता है बाला के मन के गिनना तो भ शरीर के लिए भोजन करते हैं फिर अंत में भोजन के लिए शरीर को लगा दिया करते हैं अगर जीवन में लक्ष नहीं है कि मुझे जाना कहा है मेरे कल बोला था मैं कौन हूं मैं इस दुनिया में क्यों आया हूं मैं कर क्या रहा हूं और अंत में मुझे जाना कहा है अगर तो व्यक्ति फिर इनी चीज़ों में फस जाया करता है साधू ने बहुत सारी चीज़े इसलिए हमारे साधू की जब पंगत होती है वेरागी महात्मा जब बैठते हैं भोजन करने तो बीच बीच में कोतवाल जोर जोर से एक नारा देता है साधू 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 ये बड़िया खीर में ही मत डूब जाना साधू साधू भजन न पिगड़ जा इस भंडारे से तो कोतवाल बीच बीच में वो नारा देता है हमारी सरकार ने भी साधू को संचेत करने के लिए बोर्ड लगवाई हुए जेगे जेगे साउधानी हटी जिस दिन साधु अपनी साधुता भूल जाता है उसे हर्चन याद रहे कि मैं साधु हूँ मैं सनांतन धर्म का प्रतिनिदी हूँ तो गलत दिशाम उसका पैर जाही नहीं सकता है और इसलिए संत की परिभाषा में भगवाण ने यही का है भूलिन दैं कुमारग पाऊ भूल से भी कुमारग पर जाते नहीं जिनके जीवन के लक्ष ओजल हो गए अब उनको तो भगवाण बचाए हमारी बसकी बात देंगे तो काट ठाइप्स धन्यवाद अभी मुझे जरूरी काम से जाना फिर कभी मिलेंगे फिर देख लेंगे चुकि मुझे भी थोड़ा अंगूठी उगूठी पेंदे का शोक है आप से ले जाएंगे दस वीस थोला अभी जरूरत लो देवताओं ने देखा ये कौन वेरागी पैदा हो गया भीया हम तो जरासी सोने के अंगूठी नहीं तियाक पाते है सोने का फाढ़ तियाक के जा रहा है बोले हनुमान जी जा रहा है तो देवताओं को अपनी कमजोरी मालों में आपने समने सुना है कि सारे देवता रावड के नौकरी करते थे चाकरी करते थे बंदी के रूप में रहते थे कोई जाडू लगाता था कोई छिलकाओ करता था कोई पानी भर के लाता था कोई कुछ करता था तो देवताओं को ये लगा कि कई ऐसा तो नहीं है सारी लंका सोने की है ये वहाँ जाकर फंस जाए रावड बहुत समस्दार था रावड देवताओं की कमजोरी जानता था देवियोनी भोगियोनी और भोगि को कंचन और कामिनी दो देदो चाय को छुप करवा लो देवताओं की कमजोरी यही थी सोने का फलेट दे दिया और सुन्दर सी नाकरन्या दे दिया बोले भोग कर और बहारी लगा तो देवताओं ने परिक्षा देने के लिए सुरसा को भेजा सुरसा ने जब खाने की चेस्टा की हनुमान जी बहुत प्रकार से समझाया बढ़ती चली गई याने मुँ फाड़ती जा रही है हनुमान जी भी दूने होते जा रहे एक बार इस्थिति आई के सो योजन का मुँ फाड़ दिया इस अब हनुमान जी ने सोचा कि मैं दो सो योजन का तो हो सकता हूँ कि वोले एक बार जैशीराम बोल ली है लेकिन मैं कोई शारीरिक प्रदर्शन की प्रतोयकता करने तो आया नहीं मैं तो आया हूँ भगवतकार से और इसके साथ तो युग भीज जाएंगे मैं तो भगकारी भूल जाओंगा तो हनुमान जी अतिलग हो गए अतिलग रूप धरेव हनुमान अंक गड़त में सबसे छोटा अंक होता है एक और जिसकी कोई कीमत नहीं होती उसको कहते है शूने हनुमान जी शूने हो गए और इसके जाके मुँमें बैठ गया वे देखते है बंदर कहां गया भीतर से बाहर आगे कहा माँ मैं तेरे पेश शरीर में घूमें आया और तू समझ ले कि मैंने खा लिया मुझ जाने दे सुरसाने आज शुरवादे राम काज सब करिया हूँ तुम बलबू धिने धा आशिश दे गई सो हरशी चने उहनुमान ये पहली बात हाती है भजन के मारगे में महत्वा कांक्षा की लोग मुझे पूजी कहें लोग मेरे सामने श्री लगाएं लोग मेरा आदर करें लोग मुझे दंडवत करें लोग मेरी जैजैकार करें लोग मेरा सम्मान करें मुझे जाने कि मैं हूँ और अगर आप अपने व्यक्तित्व को चमकाने की कोशिश करोगे तो बहुत बड़े बड़े लोग आपको सटकने आ जाएंगे और आपकी साथ पीड़ी की खोजगोज़ के लाएंगे साथ पीड़ी की पता नहीं ये कहां से पकड़ लाते हैं कर हमारे तो यही समझ में नहीं आ रहे हैं अब तो हमको भी डर लगने लगता है हम अपना बच्पन याद करते हैं कि कुछ ऐसा तो नहीं हो गया है चेनर वाले उसे भी पगड़ लाएंगे बहुत कटन होता है बिल्कुल विनम्र तरणा दपी सुनीचेने तरो दपी सहिश्रा किसी को पतान लगे भजन चोरी से किया जाता है भजन मैं चोरी चाहिए जब सारा घर सो रहा हो तब तक भजन कर डाम लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं कि घर के लोग सो रहे हैं और ये जल्दी जग गए और इनको अपने मुझ से तो कहेंगे नहीं कि मैं जल्दी जगाऊं और लेकिन इंप्रेशन भी मारना चाहते हैं घंदर चार में जग जाते हैं तो बाल्टी में पूरी टोटी खोल कर ऐसा हल्ला मचाते के पड़ोसियों की भी नेंद खोल जा टर रही टर बोले तो इससे दस तरह की बाती आएं बिलकुल सूक्ष्म किसी को पता न लगे बड़े लोगों से संगर्ष भी नहीं और भजन के नाम पर परमार्थ के नाम पर अपने व्यक्तितु को चमकाने भी कारी बड़े करिये लिकिन बड़े कारी के बहाने से अपने व्यक्तितु को बढ़ा करने की कोशिश मत करिये नहीं तो लोग दबोच लेंगे हनुमान जी को कहा है महावीर विक्रम बजरंगी हनुमान जी के लिए विक्रम शब्दा आया क्यों हो जी काइम बैठके आयो गता में विक्रम ही तो आयो तो इतना भी नहीं जानते विक्रम के विक्रम का मतलब यह कितने भी लाद्दों ची नहीं करता है विक्रम कारती ही तो है कितने भी सवारी लाद्दों ची नहीं करता है सब को खीच कर ले जाते विक्रम कारती यह है जिसको कोई उत्तेजित न कर पाए जिसको कोई दवोच न पाए हनुमान जी में दो विशेष्टा हैं हनुमान जी इतने विराठ हो जाते हैं सुनते भैयू परवताकारा कि कोई बड़ा मुँ भाड़ कर भी उनको सटक नहीं सकता और हनुमान जी इतने छोटे अतिलग रूप धरेव हनुमनता हनुमान जी इतने छोटे हो जाते हैं कि चिम्टी से भी कोई पकड़ नहीं सकता हनुमान जी के विशेशता है बड़पन में भी कोई उनको दवोच नहीं सकता और वो इतने छोटे हैं विनम्र हो जाते हैं कि मसक समान रूप कपे धरी बिलकुल छोटे हनुवान जी और जो छोटा बना जानता है वही जीवन में बड़े काम कर सकता है आप देखिए उत्यजित नहीं हुए आज उत्यजित हो सकते थे अभी रावड के दरवार में जाए के हनुवान जी रावड कितनी बत्तमीजी की भा कई बाद है एए बंदर के बच्चे कौन है भे तू कह लंके इस कवन थे बंदर कहां से आया है भे मरना चाहता है क्या कितनी कितनी असिस्ट भाषा रावड बोला है सथ मूर्ख जड़ हनमां जी को एक शब्द नहीं बोले और हनमां जीन उत्तर भी दिया तो कैसे दिया बिन हनमां जी जानते हैं कि बत्तमी जी के सामने थोड़े से शांत रहने में फायदा है तो मूर्ख है एक बार बानरों ने पूछा कि जब रावड ने इतनी बत्तमी जी की भाषा आपसे बोली तो मुठी से कुचल दे थे आप उसे और आप उसकी बत्तमी जी की गालियां सुन लेकिन मुझे बीरबल का एक किसा यदा आ गया था ऐस समय अकवर यग्वरस भाषा अकवर भास्छाड़ा ने बीरबल से कहा बीरबल हम तुमारे पिताजी को मिलना चाहते हम देखना चाहते हैं कि तुमारे पिताजी कितने योगे है जन्हों ने इतना योगे-पुत्र dès तो हम उनका सम्मान भी करना चाहते हैं और उन से अपने कुछ प्रशनों के समाधान भी करना चाहते हैं अब बीरबल जी के पिताजी तो गाओं के घुर्पा पाड बिना पड़े लिखे अब बड़ी मुश्किल बोले कल उनको लाई है ठीक है बीरबल जी जब घर आए तो प बता है मैं तो बिना पड़ा लिखाओं बूल ऐसा करना वो कितने भी परशन करें आप उत्तर मत देना बोलना मत होट मत खोलना बाकी में सम्हालों ठीक है पगड़ी बगड़ी बांच चश्मा लगा बैंत मैंत लेकर आगे पिता जी राजस्भा में सबने स्वागत सतकार क अठाया बादशाह का आगमन हुआ बिल्कुल पास जाकर प्रणाम किया आज आज आपका दर्शन करके मन बहुत प्रसंद हो रहा है और हम तो आपका दर्शन बहुत दिनों से चाहते थे इतना योगी पुत्राव का जिसने हमारे रात सभा को चार चांद लगा दिये और श बादशा ने दूसरा प्रशन पूछा बीरवल जी के पिता जी मौन बादशा ने तीसरा प्रशन पूछा पिता जी मौन बादशा ने चौथा प्रशन पूछा पिता जी मौन पांच माँ प्रशन पूछा पिता जी मौन अब आप कल्पना करो रास सबह बैठिये बादशा खड़ा और बुढ़ नहीं रहा है कुछ आप कुछ पूछें किसी से बोलेने तो गुसात आई कि नहीं आता है तो बादशा इतना क्रोध में तिल मिला गया अब क्रोध आवेश में आकर बीरवल से बोला बीरवल एक प्रशन का उत्तर तुम दो हाँ हाँ सरकार क्या प्रशन है तो बादशा ने पूछा मान लो मूरक का मुखबाविया और निकसत बचन पुजंग ताकी और शधिल मौन है फिर विश नहीं व्यावत तंग हजार प्रशनों का उत्तर आपका एक मौन दे देता है माताय कहती है छोटा टुकडा खा सकती हूं लेकिन बात जरूर बोलूँगी चाहे कोछ और इसलिए माताय अशांत रहती है बहुत बड़ी अशांति का कारण यह एकि आप बात को सटकना नहीं जानती है नहीं मौन न तो ये विक्रम है, उत्तेज ना में भी नहीं आते और विनम्रता में भी इतने चोटे हैं कि किसी की निगह में नहीं आते कोई देख नहीं पाता, यहां से आज शिरवात लिया आगे बढ़े तो सुरसा, सिह का आगे सेहन का इरशा है और आप देखिए सागर कितना गहरा गंभीर है बड़े बड़े गंभीर और गहरे सुभाव के लोगों के पेट में भी इरशा छुपके रहती है इरशा का अरत है कि अपने से पड़ोस में रहने वाला अपने साथ रहने वाला हमसे ज्यादा आगे बढ़ रहा है उसको देखकर मन में जो जलन होती है उसका नाम है इरश्या और ये बहुत बड़े बड़े लोगों के भीतर रहती है और पेट में छुपी रहती है पता नहीं लगती इरश्यालू उपर से तो बड़ा मुश्कराता है लेकिर भीतर भटी भवक्ती रहती है कि सत्यानास कव हो इसका देखो सेहका रहनी चाहिए धर्ती पर रहती है सागर में छुपकर और खाती क्या जो उपर उड़ते हैं और इरश्यालू कभी अड़ोसी बड़ोसी को नहीं अपने से जो उपर उठता हुआ दिखाई देता है उसी को मार के खाती है हनुमाजी ने एक मुका मारा और ताही मार मारुत सुत बीरा बारिध पार गयव मत धीरा आगे लंका में चोटी से देखा शिकर की चोटी से क्या सुन्दर लंका कनक कोट कर परम प्रकाशा और देखा बड़े बड़े पहरेदार हनुमाजी ने सोचा कि दिल के उजाले में जाऊंगा इसे जगड़ा करना पड़ेगा रात के अंधेरे में जर लंका को भीतर से देखूं कि जो बाहर से इतनी सुन्दर दिखाई दे रही है वो भीतर कैसी है और हनुमाजी का ये दर्शन है किसी भी मनुष्य की असलियत देखनी हो तो उसे एकांत में ही देखना चाहिए हम लोग आपातकाल में जेल में रहे हैं बहुत बड़े बड़े लोग एक-एक डवल लोटी के पीस पर कुत्तों की तरह रड़ा करते थे जो बाहर बड़े-बड़े मन्चों पर हाथ उठा कर बोला करते थे वो एक-एक पीस पर चुक वहां असलियत पता लगती थी मन्च पर तो आदमी थोड़ी देर के लिए आता है और चला जाता है असलियत तो तब पता लगती है जो चोविस घंटे वेक्ती साथ रहता है तब अंदा आ जाता है को ओ वहां कैसा था और यहां कैसा था और जो मन्च पर बहुत अच्छे दिखाई देते हैं कमरे में उतने ही कुरूप हो जाते हैं वो यह अनुभव है और रावड का यही हाल था अगर हनुमान जी दिन में लंका चले गए होते तो रावड से मित्रता हो गई होती क्योंकि रावड प्रते दिन चारों वेदों का पाठ कराता है अपने आंगन में ब्रह्मा जी स्वेम आते हैं बेद पढ़ें मित सम्मु सभीत पुजावन रावन के घर आवें शंकर जी स्वेम कैलास से चलकर अपना अविशेक कराने आते थे हमको तो पत्थर के प्रतीक पर अविशेक करना पड़ता है शंकर जी स्वेम आते थे यगि करता था अपने हाँ से आटा मलकर विवीशन की गउशाला में गायों को आटा खिलाने जाता था इतना धर्मात्मा रावड रात का अंधेरा होते ही मदरा पी के पागल हो जाता था दिन का रावड धर्मात्मा है रात का रावड पापात्मा है अगर हनुमान जी दिन में गए होते तो भगवान से जाकर जगडते और कहते भगवन आपको गलत्वे में हो गई है रावड जैसा धर्मात मात सादू पुरुष जानकी जी का कभी हरण नहीं कर सकता इसलिए हनुमान जी ने सोचा दिन के उजाले में तो देख लिया जब हम चार लोगों के बीच में बैठते हैं कैसी कैसी परमार्थ की और समाज कल्यान की बातें करते हैं और जब अकेले में पत्री के पास बैठते हैं तो भाई का भी सत्यानास करने का चिंतन करते हैं भाई के साथ भी कैसी केस लड़ जा इसका ही करते हैं चार लोगों के बीच में तह बहुत अच्छी बातें बोली जा सकती हैं एकांत में भीतर क्या चल रहा है और मनुष जिस दिन इस सत्य को सुईकार कर ले कि जैसा मैं लोगों को दिखाई दे रहा हूँ वैसा मैं हूँ नहीं और जैसा मैं हूँ उसे न कोई जान पा रहा है न देख पा रहा है जिस दिन इस सत्य को सुईकार कर लेगा बहुत सारी अशान्ती अपने आप समात तो हो जाएगी लेकिन हम जनाते कुछ हैं जीते कुछ हैं दिखाते कुछ हैं होते कुछ हैं और सत्ती यह है कि जैसे हम दिखाई दे रहें वैसे हम हैं नहीं हम कुछ और हैं जिसको कोई नहीं जान पाता है फिर लाख भजन में मन का लगाई ये लगेगा ही नहीं चुक को मन तो उसी रूप में जाएगा जिस रूप में आप अंदर भीतर जी रहे रावड उपर से साधु था भीतर से कुकरमी था और भया मैंने कई बार गाया है पहला पद फिर गालो कितना भी छुपा लोगा लाक परदे में उन से छुपाने वो छीपाने से छिपता नहीं है वो छीपाने से छिपता नहीं है यहां जी तेनी दिपाते बनाने वो छीपता नहीं है वो छीपता वहाना नहीं है बल बल में भजने कज दूखा बल बल में भजने कज दूखा जिन्दगी का भरोसा नहीं है बाव दे अपनी दिप्री बनाने फिर से दुनिया में आना नहीं है फिर से दुनिया में आना नहीं है पल बल में भजने कज दूखा साधुता का अर्थ है जैसे है वैसे प्रकट है साधु का जीवन माने पोस्ट कार्ड पाखंडी का जीवन माने अंतरदेशी है बाहर के वर पताए भीतर्जन क्या लिखा हुआ है साधु का पोस्ट कार्ड है खुडा किताब है जब चाहो तब पढ़ लो दौनों और से साफ दिकाई दे रहा है हनुमान जी बहुत छोटे मसक समान रूप कभ धरी लंकय चलेव सुमिर नरहरी तीसरी बाधा आ गई भेद बुद्धी की लंकिनी नाम की ये मेन गेट की पहरेदार थी लंका की का ए खबरदार चोर कही के तुझे मालुम नहीं मोर आहार जहां लग चोरा भुनमान जी का माता ठनका मैं तो चोरी का पता लगा नहीं आया मुझे चोर कौन कहती देखा एक राख्चसी गड़ी दोड कर आए आओ देखा लथा ओ एक मुक्का दिया और जैसे ही मुक्का मारा मुठका एक महा कप्य हनी रुदेर बमत रक्त की उल्टियां करने लगी मुर्चित होकर गिर गई हनुमान जी खड़े तमाशा देख रहे क्या करके जैसे मुर्चा दूर होई और हनुमान जी के उर्थे का ओ आप तात्मूर अतितर राम करे जूदा देखे उनयन राम करे जूदा जबराब नहीं रम्ह बर बीना जबराब नहीं रम्ह बर दीना चलत विरंचिता हाँ वही चीना विकले हों सिते कपी के मार विकले हों सिते कपी के मार तब जाने सुनिशी चरे संधा अरे तात्मूर अति उन्य बवूता अपने भागी की सराहना करने लगी आज मेरा कैसा भाग्य है कि आज भगवत भक्त का दर्शन हो रहा है रावड को जब वरदान देकर ब्रह्मा जी जा रहे थे तो मैं रास्ते में खड़ी थी तो मुझे पहचान कर मेरे कान में कहकर गए अरी लंकिनी जिस दिन दू किसी बानर के मुक्के से मूर्चित हो जाएगी न तो समझना रावड को काम था गया आज मेरे कैसे भाग्य है कितना सुंदर सत्संग किया है सत्संग के महिमा गाने लगी तात स्वर्ग पवर्ग सुख धर्य तुला एक अंग तूलन ताई सकल मिली जो सुख लब सत्संग देखे हनुमान जी ने न कथा सुणाई न प्रबचन दिया न कुछ उलाँ कुछ नहीं क्या एक मुक्का मारा और यह किती वहाँ क्या सुंदर सत्संग हुआ यह मुक्के कोई सत्संग कह रही है है अगर मुक्के सत्संग है तो हो जाए जाना बढ़िया सा एक वार देवकस के सत्संग क्या है देखो सत्संग भी चोट करता है आग के अंदर की जीवन जीने की शैलिया है उन पर चोट करता है उन पर प्रहार करता है सत्संग वो किरिय का नाम है जिस क्रिया से भोग वासनाओं में संसार में डूबा हुआ हमारा मन भगवान की उपासना में लग जाए उस क्रिया का नाम सत्संग है अगर मान लीजिए किसी संत के प्रवचन से मन भगवान के भजन में लगता है तो प्रवचन सत्संग है और किसी महापुरुष् मन भगवान के और जाता तो फटकार भी सत्संग है कुल मिलाकर घटना क्या हूँ ये मद्दे को हमारे मन को कहां ले गई ये किसी ने हमको डाट लगाई बुरा लगा लेकिन हमारा मन कहां चला गया डाट खाकर प्रितिकिरिया में आया के सुधार के और आया सत्संग इसी का ये भेद बुद्धी है और ये भेद क्या है ये कहते है मैं चोर खाती हूँ अन्वान जी कहते है तेरी बुद्धी बिगड़ी है चोर खाती है तो रावण को खा और बुद्धी खोपड़ी में रहती है वे राग का मुक्का लगा राग का रक्त निकला लंकीरी विरक्त हो और जब जीवन में विरक्ति आती है, तो फिर सत्संग ही सुहाता है, ये तीसरी है बेद बुद्धी, ये मेरा लड़का और ये भतीजा, ये बेटा और ये नौकर, ये जब तक बेद है, बुद्धी में तब तक कितना भी भजन होगा, नहीं शांती मिलेगी, नहीं भजन फ पहलित होगा अभेदता चाहिए सम्भेरे परबात्मा के ही तो और हमारे जीवन में यही कूट-कूट कर भरा है अपने लिए फल खरीद कर लाएंगे बढ़िया से बढ़िया डैली ससे और भगवान के मंद्रे में चढ़ाएंगे काने कुट्रे कच्छे कौन है आज से करीब साथ-ाथ साल पहले इसाइज जादा समय हो गया होगा दस-पंद्रे साल हो गए मैं दहरादूर में कथा करने आया जो आए वोई शंत्रे लाए बिलकुँ नीवू जैसे छोटे-छोटे इतने इतने से पता नहीं कहां से छाट के लाए वो जो आए वो एक मिश्री रखते थे साथ मैं पूरा वो बांटे तो एक दिन के बाद हमारी समझ में आ गया हमने की तो हमारे कमरा भर जाएगा घटे संत्रों से तो हमने चार-चार-चार-चार संत्रे जो लाए थे उन्हीं को पकड़ाना शूरू कर दिया जो लाए वो लीजे प्रशाद ल हम लोग ले जाया करते हैं लो हम स्वें चावल खरी देंगे लाल के ले का बांस्वती चावल और साधू को देंगे खिचडी के लिए देंगे सेला किनक टूटी बुरी बड़ा जीब सा लगता और सबसे ज्यादा तो बुरी हालत हमारी पारवती जी की है अपने लिए थंद होने वाला पानी पी जब तो गुल्टा नहीं कराएंगे धार नहीं आने देंगे और शंकर जी पर चड़ाने जाएंगे भरी बाल्टी पानी में चार बुंद दूद अरे कम से कम इतना तो ले जाओ के पारवती जी बच्चों को चाय तो बना दे चलो खीर तो नहीं बनेगी दई तो नहीं जमेगा और चाय तो बना दें कम से कम एक दम पारवती अपने लिए बरतन खरी देंगे बढ़िया से बढ़िया बजा बजा के देखेंगे हिला हिला के धंतेरस पर और पांच बरतन सतिनारानी की कता में भाग मतमें पंडी जी को चड़ाएंगे ऐस इसी गिलसीय, जिसमें पंडी पंडी पंडीतानी मा जे तो या तो हाद कटे या इसी तो लो उनके बच्चे कम से कम दाल सब्जी तो खा लें उनमें रखेंगे अपने लिए कपड़ें खरीदेंगे बढ़िया से बढ़िया सिल्क और पॉलिस्टर और पंडी जी को दोती क पुरता कैसी होती कि पंडितानी चाई भी ने चान पाए हो शुने एक दम कप जन्ना सी एक दम कप जन्ना सी साले की शादी में जाना है नचकईयों पर उड़ाने के लिए ब्लेक की सराफी के हां से कड़क गड़ी खरीदोगे और आरती में चड़ाओगे सड़ा कटा फटा भी खोटा जो दुनिया में कई नहीं चलता वो कथा में चल जाता है जो दुनिया में कई नहीं चलता देखो एक बात बता रहा हूं कभी भी दान करने से आशिरवाद नहीं मिलता जितने दानी बैटे हो ध्यान से सुन लो वस्तू दान करने से कभी आशिरवाद नहीं मिलत आशिरवाद क्या होता है आशिरवाद होता है साधू ब्राम्मण के हिर्दय की प्रसनता का अगर साधू ब्राम्मण का हिर्दय आपके आचरण से प्रसन है आपके व्यवहार से प्रसन है तो आपको आशिरवाद घर वैठे मिलेगा वस्तू से नहीं मिलता इसलिए मैं निव लेकिन जब चढ़ाईए, वस्तर चढ़ाईए, बरतन चढ़ाईए, कोई भी चीज सादू ब्रहामण को जब भी दीजिए, ऐसी दीजिए कि जब पहने तो सिहा कर पहने, आपका नाम लेकर पहने, गदगद होकर पहने, मत दो कोई दिक्कत ले, तुमारा कूडा वो ले गया उसे ने फिर वो कूडे दान में डाल दिया, और कूडे से तुम आशिरवाद चाहते हो, इसे ने भलाई जीवन में एक बार दीजिए, लेकिन ऐसा दो, कि जब पहने तवाब की याद आए उसको, उसका हिरवे भर जाए, वो जो प्रसनता है उसकी, वो आशिरवाद, जैस अशिरवाद हो गया है मांधी प्रवेश करो शियर राम, शियर राम, जै जै राम आछी प्रवी सिनगरभी जै सब कांजा प्रदय राह की कोशर पुल राजा राम, शियर राम, शियर राम, जै जै राम राम सिया राम सिया राम जे जे राम पेजी गरल सुधारी कु परई बिताई गोपद सिंदु अनल सित लाई राम सिया राम सिया राम जे जे राम सिया राम सिया राम जे जे राम सिया राम जे जे राम हारी भूल हारी भूल हारी भूल हारी भूल हारी बोल हारी बोल और भक्ती शुधी शांती तो मंदरों में हुआ करती है मंदिर मंदिर प्रतिकर सोधा मंदिर मंदिर प्रतिकर सोधा मंदिर मंदिर प्रतिकर सोधा देखे जहत अखड़ करत जोधा देखे जहत अखड़ करत जोधा गयाओ दसानन अंदिर माही आती पीछे प्रतिकर कही जाकर सुनाओं जी आती पीछे प्रतिकर कही जाकर सुनाओं जी सुर्यास्त के पूर्वा का रावड और प्रकार का है सुर्यास्त के बाद का रावड और प्रकार का है इसलिए उसके दस्सिर बताए गए दस्सिर का मतलब ही यह है जो दस तरह के बाने बदलता है एक सज्जन ने हमसे पूछा रावड के दस थे सही थे क्या हमने की क्यों बोले नहीं ये नहीं हो सकता है हमने की अच्छा चलो रावड को तो जाने देओ जरा अपने गिन के देखो कितने हमने के कहा जरा अपने गिनो अरे बोले हमारे तो एक है हमने की एक नहीं है इसकी अगल बगल में देखो कितने हैं पर क्या इसे हमने के जब तुम्हारे लड़के को कोई देखने आता है लड़की वाला तो तुम्हारा चेहरा और प्रकार का होता है और जब तुम अपनी लड़की के लिए लड़के वालों के यहां जाते हो देखने के लिए तो तुम्हारा चेहरा और परकार का हो जाता है जब तुम्हारे पास कोई करजा मांगने आता है तो तुम्हारा चेहरा और परकार का होता है और जब तुम्हारा मालिक करजा जिसने दिया है वो आता है तो तुम्हारा वही चेहरा और परकार का होता है नौकर आता है तो चेहरा और प्रकार का हो जाता है और तुम्हारा मालिक आता है तो चेहरा और प्रकार का हो जाता है और बताऊं हमने की पत्नी आती है सामने तो चेहरा और प्रकार का होता है और साली आ जाती है तो कितने प्रकार के चेहरे बदलते हो भाई पूरे लंका में मंदिरों में शोध कर रहा है अनुसंधान किया मंदिर महनदीक में भयानक द्रश्य कही नजात कच्व मदरा के कुंड फुटे पड़े हैं भाप मेरी माई से पाप मेने निकल आए वास और रावड के भवन के पास एक सुंदर मकान भवन एक पुनदीक सुह साबा हर मंदिर तहं भिन्न बनावा रामायुद अंकित ग्रहे तुलसी जी महरानी विराजमान भगवान के आयुद के चिंद विवीशन के द्वान के बाहर हनवान जी खड़ें ये क्या लेला है इतना बड़ा लंका में पाप और ये भगवत भवत लंका नीशी चरनी कर दिवासा लंका में सी चरनी कर दिवासा इहां कहां सचन कर दिवासा दिवान कहां सचन कर दिवासा मन महरक कर दिवादा मन महरक कर दिवादा आते ही समया विभीशन जागा ते राम राम के ही सुनी रणी ना विभीशन के द्वार के बाहर खड़ी हरमानी सोच इतने मद विभीशन जाग गया। के ही समय बोले ते ही समय और ये सूत्रह बंदो जब तक हमारे जीवन के द्वार पर किसी संत का साधु का महात्मा का महापुरुष का शुभागुमन नहीं होता तब तक जीवन सोया रहता है जागरेते का आर्थ ये है कि जो हम करते आ रहे थे उसके प्रती गलानी होने लग और जो हम अभी तक भजन नहीं कर पा रहे थे उसकी शुरुआत हो जाए ये जागरन का संकेते कि जो करते आ रहे थे अरे कहा जीवन विर्थ में गमा दिया ना पाठ किया ना पूजा की ना हरिनाम लिया ना कोई दान पुन किया ना तीर्थी आत्रा की ना सत्संग में बैटकर और कुछ छोड़ने के एक्षा पैदा हो जाए इस कार्थे जीवन में जागरती आ गई और ये जागरती कोई न कोई जागे हुए महापुरुष के द्वारा ही हो सकती संतकारते यह है जो सोते को जगाए वही संग हनुमाजी आये विभीशन जा गया परचे हुआ आराम कथा वेगरत सब हुई हनुमाजी ने पूछा विभीशन रात मैंने लंका में बड़ा पाप देखा भीया तुम कैसे रहते हो अरे विभीशन तो रोने लग हनुमाजी का रोते क्यों आपने मेरे पके हुए फोड़े पर चोट मार दी तो क्या मतलब बोले आपने सुना हूं पवान सुत रहनी हमारी जिमी दर्षननमह जीव विचारी आजी जिमी दर्षननमह जीव विचारी बिवीशन ने बड़े दुखी धरदाई से कहा जैसे 32 दांतों के बीच में बिचारी जीव रहती है हनुमान जे का ए बिवीशन तु भक्ती करता है भगवान का भजन करता है और बिचारा होकर जीवन जीता है विचारे मत बनो विचार करो आगर तुमारी दुरदर्शा क्यों हो गई तुम भक्ती राम की करते हो राम का काम कुछ नहीं करते हो राम जी की पत्नी हरन करके तुमारा भहिया लेकर आया और आस तक मिलने नहीं के तुम जिनके मूर्थी की दुआरती करता है और वो साक्षा जगदमा विराजमान है और कभी दर्शन करने नहीं गया विचारे मत बनो विचार करो के तुमारी दुरदशा क्यों हो रही है केवल लाल बत्ती के लोब में तुम लात खा रहे हैं बैठे बैठे केवल तुमारी मिनिस्ट्री ने चलिजा केवल इसलिए हनुमानी ने दर्श्टी बदल दी बिबीशन दातों से ही जीव की रक्षा है सत्ती ये है कि जब दातों खड़ जाते हैं तो जीव बहुत चंचल हो जाती है आप देखी आप के अड़ोस पड़ोस में कोई ऐसे सजण माता हैं बूढ़े सजण हो जिनके मुँ में एक भी दात नहीं है उनकी जीव दिन भर घूमती है मुँ में रुक नहीं सकती है वो ऐसे ऐसे घूमती रहती है यह आपने देखा होता है कुँणातों के कालड से जीव भी शांत रहती है क्यों माताजी होता है कि नहीं ऐसा है वो हर समय वो जीव ऐसे ऐसे सब्सक्रिया करती हुए घलती रहती है अरे तुम्हें काटे तो देखे लिकिन काटों में खिले हुए फूल नहीं देखे, और पुष्पों के साथ काटे आवश्यक है, अगर काटे नहीं होगे, तो फूल भी नहीं खिल पाएंगे, कोई पशुक कुतर कर चला जाएगा, काटों से तो सुरक्षा है, ये तो जो तेरे उपर संकट है, संकट नहीं है, ये भगवत तुझे अंदाजी नहीं है कि भगवत करपा की रूप में आ चुका हूँ यहां विभीशन की द्रस्ती बदल देखो दो शब्द होते हैं एक होती है भगवान की करपा और एक होती है भगवान की एक्षा यह दोनों भगवान की होती है करपा भी भगवान की होती है एक्षा भी भगवान की होती अंतर क्या है दोनों में ध्यान से सुन लीजिए जब घर परिवार दुकान मकान कारो बार बाल बच्चे सब अपने मन के अनुसार चल रहे हों तो समझना चाहिए भगवान की क्रपा है और जब दुकान मकान कारो बार घर परिवार बाल बच्चे अपने मन के अनुसार न चल रहे हो तो समझ लेना चाहिए भगवान की इक्षा है करपा भी उसकी है इक्षा भी उसकी है ये तो दोना प्रभु के प्रशाद है कथा में प्रशाद मिलता है कभी खीर मिल जाती है कभी चटपटा समोसा मिल जाता है और प्रशाद पर कभी टिपणी नहीं की जाती प्रशाद पर कभी ननुरुच नहीं की आ जाता प्रशाद हाथ में लिया सिरमाथे लगाया और सटक लिया और प्रशाद का स्वाद भी नहीं लिया जाता प्रशाद सटका जाता है तो क्रपा के प्रशाद को तो सटक लेते हो चुप चाप और जब भगवान की इक्षा का चटपटा मिलता है तो धुदू करते हो करपा भी उसी की है इक्षा भी उसी की है दोनों और अगर भगवान की इक्षा को स्विकार कर लोगे सिर जुका कर तो करपा तो अतिशिक्र ही आया करती है एक्षा के पीछे ही करपा आया करती है पहले वो देख लेता है कि मेरी एक्षा को भी मानता है कि नहीं मानता है पता नहीं करपा को न ठोकराते हैं जो एक्षा स्विकार कर लेता है और करपा भी उसके पास आता महात्माओं का कैसा सोच होता है आपने सुना होगा यहां कई प्रवचनकार उसे सुनाते हैं एक बार शिव और पार्वती जी बनवे होकर निकल कर जा रहे थे ये चारो भाई सनक्ष, सनन्दन, सनातन, सनतकुमार सादू तो फक्कड अपनी मस्ती में सादू तो अपनी मस्ती में रहता है हमारे नानक जी ने कहा है न वाह वाहरे मोज फकीरादी कभी तो छापन भोग लगावे कभी तो छापन भोग लगावे कभी ककड यां फीरादी वाह वाहरे मोज फकीरादी कभी तो ओढ़े साल दुसालादी कभी तो ओढ़े साल दुसालादी कभी गुदड़ियां चीरादी वाह वाहरे मोज फकीरादी कभी तो सोवे रंग महल में कभी तो गली अहीरादी वाह वाहरे मोज फकीरादी मंग तंग के तुकडे खांदा मंग तंग के तुकडे खांदा मंग तंग के तुकडे खांदा चलता चाल वाह वी रादी वाह वाहरे मोज फकीरादी सादू की मौच अपने चारो भाई मस्ती में खड़े बाते कर रहे थे पारवती जी का माथा ठनका उट से खड़े आप निकल के जा रहे हैं आपको प्रणाम तक नहीं किया उट हो जाओ अब भवानी का वानी वचन चारों उट हो गए एक साल बीत गया पारवती जी ने कहा कि चलो उटों को देखकर आते हैं आजकल क्या हाल है जैसे हमारे यहां से कोई नौकर काम छोड़कर चला जाए और किसी दूसरे क्या चला जाए तो हम ये सूचना की इंतिजार करते हैं कि आजकल भाद दुखी है कि नहीं है इसकी चंता करते हैं कि वो दुखी है कि तो संकरजी ने कहा साधु है रहने तो बोले नहीं देख थी उचल के आ गए चार उट बैठे जुगाली कर रहे थे पारवती जी प्रकट होकर आ गए पारवती जी ने कहा कि हमने आपको उट होने का श्राप दिया आपको बुरा न क्तलब बोले जब मुनी के वेश में रहते थे रोजाना नहने का जंजट पढ़ता था ठंडे पानी से नहाते-नहाते-नाक में दव हो जाता जब से उट बना है नहने का जंजट ही खतम हो गया कोई जरूवते नहीं पढ़ते हैं और दूसरे जब मुनी के वेश में निकला करते थे तो लंगोटी चाहिए अचला चाहिए कपड़ा चाहिए चादर चाहिए जब से उंट बनाया है कच्छे बन्यान का भी जंजट घतम न टीटी चाहिए न स्वास्तिक चाहिए मस्त घूमते हैं और जब रिशीवे इसमें थे तो भीक्षा की चिंता होती थी कहां जाकर भीक्षा करें जब से उंट बनाया है ये जंजट खतम होगा जहां मूठ आते हैं वही भीक्षा हो जाते हैं जिस पेड़ के निचे मूठ आया तो ये हर क्रिया में भगवान की सद इक्षा का दर्शन ये साधता है प्रभू की यही इक्षा होगी हम गाते तो हैं जाइविद राके राम ताइविद रहिए लेकि रहना चाहते हैं अपनी शर्तों पर रहना चाहते हैं अपनी बिवीशन का थोड़ा मूठ ठीक हुआ तो हनुमान जी ने कहा के चलो अब मा का दर्शन करें बिवीशन ने युक्ती बता दी जुगत ती बिवीशन सकल उसने बोले ऐसा करो मेरे पास तो टाइम नहीं अभी मेरी केबिनेट की मीटिंग है ऐसे जाना चौराहे पर फिर ऐसे दाएम उड़ जाना फिर आगे तिराहे पर भाएं सामने अशोग बाट का चले जाते हैं हनुमान जी ने कब यह तू जाने तिरे काम जा रहा है मैं तो चला चलेओ पवनसुत बिदा कराई और विबीशन जैसा सभाव हम सबका है हम सबको युक्ती बताते हैं ये मत खाओ ये मत पीओ ये मत करो वहां मत जाओ ऐसा मत बोलो ऐसा मत करो वहां मत बैठो हम दुनिया को उपदेश करते हैं और खुद गड़े में जाड़ियों में भसे रहते हैं हम खुद कीचड में पड़े रहते हर बाप अपने बच्चों को उपदेश करता है लेकिन कभी सोचता रहे कि जो बाते मैं अपने बच्चों को उपदेश में कह रहा हूँ वही बा बिवीशन को बाद में लात खानी पड़ती है और ये नियम है जब तक संसारी की लात नहीं लगती तब तक संत की बात नहीं लगती और जब तक संत की बात नहीं लगती तब तक भगवंत की याद नहीं लगती ये हनुमान जी की बात सुनकर नहीं आएगा भगवान की और य लेकिन कलंग साथ लगा रहे गा हनुमान जी तो आ गए अशोक बातिका में मां का दर्शन किया क्रिश्टन सीस जटा एक बैनी हडियों का ढाचा मां बैटी हरिनाम का सुमिरन अशोक वरक्षपर हनुमान जी बैटे मनही मन मां को प्रणाम किया सोच रहें क्या करूं मुद्र सोचते ही रह जाओगे द्योज से भजन करूं के पंचमी से करूं के एकादशी से करूं के मावस से करूं के पूरलिमा से करूं सोचते ही रह जाओगे तब तक साला आएगा और जन कहीं और घुमानी ले जाएगा शुब कार आते ही शुब विचार आते ही तत्काल शुरू करो एक बार शुब विचार गया तो बहुत लंबी आत्रा पर चला जाता है रावण ने जानकी जी को बहुत धंकाया है और कहकर गया एक मास की मौलत दे कर जा रहा हूँ रावण तो चला गया तो जब राग्चासियों ने धमकाना शुरू किया तो तिरजटा नाम के एक राग्चासिय जो जानकी जी की बड़ी हितैशी थी उसने समझ डाटाई खबरदार ये जगन माता है इसको कुछ मत बोलो रावड की बातें मत सुनो अरे मैंने राट सपना देखा है कि एक बड़ा भारी मोटा ताजी बंदर आया है और उसने सारी लंका को जला के राख कर दिया अशुक बातका को जाड दिया अब हनुमान जी पेड़ पर बैटे है और सोच रहे है कमाल को कम्प्यूटर रहा के पास मोई आई भी की देरों नाए भई या कुछ सपनों आएगो कमाल का पार मान जी सोच रहे है कह रही है लंका जलाएगा भगवान ने तो एकाने चल जानकी जी ने तरिजटा जी को कहा कि मा इस रावड की ये भाशा मुसे सहन नहीं होती मैंने चिता बना ये कई से अगनी लाओ अब राक्षसी को देखो कई बार जीवन में ऐसा अवसर आ जाता है कि बड़े बड़े भक्तों का भी भगवान से भरोसा उठ जाता है जानकी जी का भी भरोसा उठ सुका है अगर जानकी जी को भरोसा होता तो चिता बना कर अगनी नहीं मांगती राक्षसी कहती है बिटिया धैर रखो सब दिन एक समान नहीं हुआ करते अंधेरा है तो सूरी भी उदित होगा ये तो चक्र भूंता रहता है आज दाता नीचे है तो कल को उपर भी चला जाएगा सब दिन रहतन एक समाना प्रभू की जरूर कर पाएगी बेटी धैर रखो प्रतीक्षा करो समझा कर तिरिष्टा चली गई जानकी जी तारों से अगनी मांगती है अशोक व्रक्ष को उलहाना देती है अरे अशोक व्रक्ष से दीने मोगती है